जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि आप बहुत अच्छे होंगे, जबरदस्त होंगे, जिंदाबाद होंगे और अपनी पढ़ाई बड़ी ईमानदारी के साथ कर रहे होंगे। उन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत खुशी की बात है कि जो विद्यार्थी रेलवे में नौकरी पाने का सपना देख रहा है, जो विद्यार्थी रेलवे NTPC की नौकरी चाहता है, जी हाँ, रेलवे NTPC में बहुत सारी वैकेंसी निकली हुई है। शॉर्ट नोटिस जारी हो चुका है, फाइनल नोटिस आने वाला है। संपूर्ण जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। जो बच्चा रेलवे की तैयारी कर रहा है, रेलवे में नौकरी पाना चाह रहा है, वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन उसे आज इस वीडियो में मिलने वाली है। तो सभी बच्चे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो भी बच्चा चैनल पर नया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। रेलवे NTPC न्यू रिक्रूटमेंट 2024 नोटिस हमारा निकल चुका है, शॉर्ट नोटिस निकल चुका है, फाइनल नोटिस आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। तो चलिए बात करते हैं क्या है शॉर्ट नोटिस में। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप देखें तो यहां पर दो लेवल की नौकरी निकली है, इंटर लेवल की नौकरी अलग निकली है और मेरे प्यारे विद्यार्थियों ग्रेजुएट लेवल की नौकरी अलग निकली है। मतलब बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट है। ट्वेल्थ पास वाले विद्यार्थियों के लिए अलग वैकेंसी निकली है और ग्रेजुएशन वाले विद्यार्थियों के लिए अलग वैकेंसी निकली है। मतलब चार पोस्ट आप देख रहे हैं ये तो इंटर लेवल में है और पांच पोस्ट आप देख रहे हैं ये ग्रेजुएट लेवल में है। और जो बच्चा ग्रेजुएशन किए हुए है, ध्यान दीजिएगा, जो बच्चा ग्रेजुएट है वो चार और पांच नौ पोस्टों में से कोई भी पोस्ट फिलअप कर सकता है, नौ की नौ पोस्ट फिलअप कर सकता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। और जो बच्चा इंटर पास है वो इन चारों पोस्टों को फिलअप कर सकता है अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। आपको प्रेफरेंस बनाना होगा। ग्रेजुएशन वाला नौ में से नौ में से कोई भी पोस्ट का प्रेफरेंस बना सकता है कि पहले नंबर पे ये रखो, दूसरे नंबर पे ये रखो, तीसरे नंबर पे ये रखो। पर ट्वेल्थ वालों के लिए ये चार हैं और ग्रेजुएशन वालों के लिए नौ पोस्ट हैं। अच्छी खासी वैकेंसी मेरे प्यारे विद्यार्थियों निकल के आई हैं, दस हजार आठ सौ चौरासी वैकेंसी। दस हजार आठ सौ चौरासी कोई कम पोस्ट नहीं होती है। हाँ, रेलवे के अकॉर्डिंग कम है, पर आपको तो अपनी एक सीट से मतलब है। दस हजार आठ सौ चौरासी पोस्ट है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। इसमें इंटर लेवल की पोस्ट अगर आप देखेंगे तो तीन हजार चार सौ चार, ये तो इंटर लेवल में है। और अगर ग्रेजुएशन लेवल में देखेंगे तो सात हजार चार सौ उन्यासी, सात हजार चार सौ उन्यासी पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में है और इंटर लेवल में मेरे प्यारे विद्यार्थियों तीन हजार चार सौ चार हैं। अगर इंटर लेवल में सबसे पहली पोस्ट की बात करें, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, इनके लिए तीन सौ इकसठ पोस्ट निकली हैं।
कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, इनके लिए उन्नीस सौ पिचासी पोस्ट निकली है। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट 990 पोस्ट निकली है। ट्रेन क्लर्क जिसे टीसी बोलते हैं उसके लिए 68 पोस्ट है और कंप्लीट जोड़ेंगे 3404 पोस्ट है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। और जो मेरे प्यारे विद्यार्थियों टाइपिंग वाली पोस्ट दिख रही है, टाइपिस्ट की पोस्ट दिख रही है, यहाँ पर टाइपिंग होगी तो जो बच्चा टाइपिंग वाली पोस्ट के लिए अप्लाई करेगा वो अभी से अपनी टाइपिस्ट टाइपिंग स्टार्ट कर दे। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन कब आउट होगा, फॉर्म भरना कब से स्टार्ट होगा, कंप्लीट जानकारी मेरे प्यारे बच्चों मिलेगी। यहाँ पे अगर देखें ग्रेजुएशन लेवल में सबसे पहली पोस्ट है गुड्स ट्रेन एंड मैनेजर, यहाँ पर छब्बीस सौ चौरासी पोस्ट है। स्टेशन मास्टर में देखेंगे नौ सौ तिरसठ पोस्ट है। कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर में सत्रह सौ सैंतीस पोस्ट है। Junior account assistant cum typist तेरह सौ इकहत्तर पोस्ट है। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट सात सौ पच्चीस पोस्ट है और जोड़ेंगे सात हजार चार सौ उन्यासी मेरे प्यारे बच्चों पोस्ट है। लगभग दस हजार आठ सौ चौरासी के बराबर वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको इसका शॉर्ट नोटिस भी दिखाऊंगा, सारी जानकारी मैं आपको दूंगा, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। पहले थोड़ी सी एज की बात कर दूं, ये एज अगर ट्वेल्थ पास वाले विद्यार्थी अगर हैं तो उनके लिए 18 से 30 साल है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, और ओबीसी वालों के लिए 3 साल की छूट मिलेगी और एसटी एसटी वालों के लिए 5 साल की छूट मिलेगी। और जो बच्चा ग्रेजुएशन लेवल का है, ग्रेजुएशन वाले फॉर्म भरेगा, उनके लिए एज जो है 18 से 33 साल है और इसमें भी 3 साल की छूट ओबीसी वालों के लिए और एससी एसटी वालों के लिए 5 साल की छूट मिलेगी। अगर ये शॉर्ट नोटिस मैं आपको दिखाऊं कि ये नोटिस क्या है तो आप देख सकते हैं ये नोटिस निकला हुआ है भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, रेल मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ रेल बोर्ड से आपने देखा ये शॉर्ट नोटिस मेरे प्यारे विद्यार्थियों निकला हुआ है। Assessment of vacancy for the post of non technical popular category under graduate and graduate. Under graduate मतलब ट्वेल्थ पास वालों के लिए और ग्रेजुएट वालों के लिए। कंप्लीट इंफॉर्मेशन मेरे प्यारे विद्यार्थियों दी गई है। Non technical popular category under graduate level post आप देख रहे हैं, ये चार पोस्ट मैंने आपको बताई, ये चारों पोस्ट पर निकली हुई हैं। टोटल 3404 पोस्ट हैं। आप देख रहे हैं अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट है, कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की पोस्ट है, जूनियर क्लर्क, ये सारी जानकारी आपको दे चुका हूं मैं। ये ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट है, यहाँ पर 5 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है। गुड्स ट्रेन मेजर मेन मैनेजर की, स्टेशन मास्टर की, chief commercial cum ticket supervisor, junior account assistant और सीनियर कम टाइपिस्ट। आप देख रहे हैं सात हजार चार सौ उन्यासी मतलब दस हजार आठ सौ चौरासी टोटल पोस्ट निकली है।
Further recruitment for process for conducting CBT shall be taken RRB Ahmedabad. मतलब परीक्षा कराने के लिए आप देख रहे हैं सीबीटी की परीक्षा कराने के आरआरबी अहमदाबाद वालों को आपको नोडल आरआरबी अहमदाबाद है। क्लियर मेरे प्यारे बच्चों? और आप देख रहे हैं ये जोनल वाइज, जोन वाइज ये आपकी पोस्ट है। ये अंडर ग्रेजुएट वालों के लिए, ग्रेजुएट वालों के लिए है। ये सेंट्रल में बिलासपुर, मुंबई ये सब आ गया, ईस्ट कोस्ट में ये सब आ गया। ये अकाउंट क्लर्क टाइपिस्ट की है, कमर्शियल जूनियर ट्रेन क्लर्क, ये आप देख रहे हैं जोनल वाइज आपको सारी पोस्ट दी गई है। तो इतना सा ही हमारे पास शॉर्ट नोटिस इसका आया है। अभी कंप्लीट नोटिस ये नहीं आया कि कब से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा। पर मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपको बता दूं कि फॉर्म भरना कब से स्टार्ट होने वाला है, इसका फाइनल नोटिफिकेशन कब आने वाला है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप इतना ध्यान दे लो, हमारे पास जो इसका नोटिस आने वाला है वो आने वाला है मेरे प्यारे विद्यार्थियों ये अगस्त, आप देखिए अगस्त तक ये आपका फाइनल नोटिस आ जाएगा, कंप्लीट नोटिस आ जाएगा, मतलब अगस्त में आपके फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। आरआरबी रेलवे में NTPC का फॉर्म भरना मेरे प्यारे बच्चों अगस्त में स्टार्ट हो जाएगा। तैयारी आपको आज से ही करनी है। जैसा कि आपको रेलवे के अंदर पता है, मैथ्स, रीजनिंग और जीएस का सबसे बड़ा योगदान है और जीएस में साइंस का योगदान सबसे बड़ा है। यहाँ इंग्लिश और हिंदी नहीं पूछी जाती है। ये सारी जानकारी मैं आपको तब दूंगा जब फाइनल और मेन नोटिफिकेशन जब हमारे सामने अगस्त में आएगा। पर इतना जान लीजिए कि अगस्त में नोटिफिकेशन आने वाला है। तैयारी आज से स्टार्ट कर दीजिए। अच्छी खासी पोस्ट है, चाहे आप ट्वेल्थ पास हैं चाहे आप ग्रेजुएट हैं, तब भी आप अपनी एक वैकेंसी यहां से निकाल सकते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपको इस संपूर्ण जानकारी समझ में आई होगी। चलिए अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे, जब तक के लिए जय हिंद प्यारे साथियों।